नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव Current Affairs Program में मैं पोखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। तो वर्ष 2022 के ही जैसे इस साल भी 2023 में भी छत्तीसगढ़ का जो current affairs है उसको मैं आप सभी के सामने लेकर आ चुका हूं। तो लास्ट अगर आपको याद हो तो लाइव सेशन हमारा चला था, तो लाइव सेशन के अंत तक मैंने क्या किया था, तो जनवरी 2023 जो था वहाँ तक का जितना इंपॉर्टेंट current affairs था उसको मैंने कवर करा दिया था। और ये जो वीडियो है, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पूरा जो फरवरी का महीना है वर्ष 2023 का, उसका current affairs प्रॉपरली एनालिसिस करके आप सभी को दिखा दूंगा। अगर आप हमारे स्टेट छत्तीसगढ़ के किसी भी डिपार्टमेंटल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें current affairs आता है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। साथ ही मैं आपको बता दूं कि अगर आप पीएससी का प्री या मेंस दोनों दे रहे हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि मेरी वीडियो या मेरा जो वीडियो है ये ऐसा रहे जिसमें न सिर्फ आपको प्री बल्कि आपको मेंस के लिए भी एक एनालिटिकल अप्रोच जो है वो डेवलप हो सके। तो जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं, बिना टाइम को वेस्ट करे क्या करते हैं, शुरू करते हैं। और जैसे ही हमने शुरू किया, सबसे पहले क्या आ गया, एक खाली स्लाइड। और आप समझ जाइए कि स्लाइड अगर खाली है तो इसमें कौन आने वाले हैं, तो आने वाले हैं एक साहित्यकार। तो इस वीडियो में मैं आपको बताता हूं एक साहित्यकार के बारे में जिनका नाम है डॉक्टर पीसी लाल यादव। समझ में आया कि नहीं आया? डॉक्टर पीसी लाल यादव। जब इनके बारे में आप सोचें ना तो याद रखना इनकी जो रचनाएं हैं उसके लिए कुछ कीवर्ड्स हैं। पहला जो कीवर्ड है वो है कोरा। क्या है पहला? कोरा। दूसरा है सुरता। तो पहला कोरा, दूसरा सुरता और तीसरा है पंडवानी। तो कोरा से है मोर गांव के कोरा। कोरा से क्या है? मोर गांव के कोरा। सुरता तो है सुरता के सुतरी, और पंडवानी से है पंडवानी परंपरा एवं प्रयोग। ठीक है, तो साहित्यकार है डॉक्टर पीसी लाल यादव। कौन कौन से कीवर्ड्स? कोरा, सुरता, पंडवानी। तो कोरा क्या है? मोर गांव के कोरा। सुरता से सुरता के सुतरी, और पंडवानी, तो पंडवानी परंपरा एवं प्रयोग। चलिए, तो साहित्यकार को हमने देख लिया, आ जाते हैं इस सेक्शन में अपने पहले बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ पर। तो पूर्व मुख्य सचिव, और मुख्य सचिव को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, छत्तीसगढ़ी में क्या बोलते हैं बोलने वाला था मैं, ठीक है। तो मुख्य सचिव के लिए इंग्लिश में शब्द है चीफ सेक्रेटरी, समझ में आया। तो पूर्व मुख्य सचिव एक्स चीफ सेक्रेटरी हैं छत्तीसगढ़ के, जिनका नाम क्या है, श्री विवेक ढांड जी। इनको क्या किया गया है, छत्तीसगढ़ राज्य नवाचार आयोग जो है इसका अध्यक्ष, एक प्रकार से कह लें प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है। अब बेसिकली ध्यान रखना, ये जो हमारा नवाचार आयोग है ना, इसका गठन क्यों किया गया, क्या ऑब्जेक्टिव है, क्या उद्देश्य है इसके गठन के पीछे। तो हमारा जो छत्तीसगढ़ शासन है या हमारे राज्य का शासन है, स्टेट गवर्नमेंट है मान लो, उसके द्वारा जितने भी प्रशासनिक नवाचार, मतलब जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव इनोवेशंस किए जा रहे हैं, इसके अलावा जितनी जल जन कल्याणकारी योजना है, मतलब पब्लिक वेलफेयर जो है उसकी स्कीम्स हैं, उसके प्रभावी क्रियान्वयन, इफेक्टिव एग्जीक्यूशन के लिए इस आयोग का गठन किया गया। समझ में आया? तो स्टेट गवर्नमेंट जो एडमिनिस्ट्रेटिव इनोवेशंस करती है, पब्लिक वेलफेयर की जो स्कीम्स लाती है, उसका इफेक्टिव एग्जीक्यूशन जो है उसी के लिए इस आयोग का गठन किया गया, जिसका नाम क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य नवाचार आयोग। तो राज्य शासन के द्वारा जितने प्रशासनिक नवाचार किए जा रहे हैं, जो जन कल्याणकारी योजनाएं आ रही, उन्हीं के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए ये योजना जो है उसको, सॉरी, ये जो आयोग है उस आयोग का क्या किया गया, गठन किया गया। और इसी आयोग के अब अध्यक्ष कौन है, तो श्री विवेक ढांड जी। क्लियर है? एक फैक्ट यहां पर और याद रखना, पूर्व मुख्य सचिव लिखे हैं श्री विवेक ढांड जी, तो वर्तमान मुख्य सचिव कौन है, तो आप सभी को पता है भाई, हमारे यहां पर श्री अमिताभ जैन, ये हैं छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्य सचिव। अब एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चंस को देखिए, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो क्या बन सकता है, तो पहला क्वेश्चन बनेगा कि छत्तीसगढ़ में नवाचार आयोग के अध्यक्ष कौन है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर श्री विवेक ढांड। वर्तमान मुख्य सचिव कौन है, अमिताभ जैन जी। क्लियर है ये? अच्छा, मेंस के लिए ना 30 वर्ड्स में आप इस ये जो आयोग है, इस आयोग के गठन का उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव जो है उसको रेडी कर लीजिए। हो सकता है कि छत्तीसगढ़ राज्य नवाचार आयोग के बारे में 30 वर्ड्स में आपको क्वेश्चन पेपर नंबर 7 में पूछ ले। समझ में आया कि नहीं आया? तो 30 वर्ड्स का क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है, सीधा बोलेगा छत्तीसगढ़ राज्य नवाचार आयोग जो है इसके बारे में क्या करिए, एक शॉर्ट नोट लिखिए, तब आपको बताना पड़ेगा कि इसका उद्देश्य क्या है, वर्तमान अध्यक्ष जो भी रहेंगे जिस समय ये क्वेश्चन आएगा तो उसको आप बता दीजिएगा। क्लियर है?
चलिए तो अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक पर। अब कबीरधाम जिला का जो कोषालय है, मतलब डिस्ट्रिक्ट ट्रेजरी जो है, कहाँ का? कबीरधाम का। तो कबीरधाम जो है उसका जो डिस्ट्रिक्ट ट्रेजरी है वहां पर बिजली बिल का ई पेमेंट किया गया है। अब देखिए हमारे लिए तो ये बहुत बड़ी बात नहीं है, सामान्य तौर पे हम लोग खुद ही क्या करते हैं तो जो घर का बिजली बिल आता है उसको फ़ोन पे के माध्यम से या दूसरे जो पेमेंट गेटवे है उसके माध्यम से क्या करते हैं, पटा देते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि एक सरकारी कार्यालय है, एक गवर्नमेंट ऑफिस है जिसके द्वारा ऐसा किया गया है। और ये जो कबीरधाम जिले का कोषालय है, डिस्ट्रिक्ट ट्रेजरी है, ई पेमेंट करने वाला हमारे राज्य का क्या बन गया है, पहला कार्यालय बन गया है या फर्स्ट गवर्नमेंट ऑफिस बन गया है। समझ में आया कि नहीं आया? तो बिजली बिल का ई भुगतान करने वाला, ई पेमेंट करने वाला हमारे राज्य का पहला गवर्नमेंट ऑफिस क्या है भाई? तो कबीरधाम डिस्ट्रिक्ट का डिस्ट्रिक्ट ट्रेजरी ऑफिस। क्लियर है? तो ये आपको पता है कि पीएससी कभी-कभी उटपुटांग टाइप का क्वेश्चन पूछ लेता है, जैसे इस बार पूछ लिया था कि राजनाथ गए, गए थे भेंट मुलाकात कार्यक्रम में, तो किस तारीख को गए थे करके, तो उस डेप्थ में अगर वो पूछ सकता है तो आपसे यह भी पूछ सकता है वो कि ऐसा कौन सा कार्यालय है जिसने पहली बार बिजली बिल का क्या किया था, ई पेमेंट किया था करके। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट आ जाते हैं, अंतरराष्ट्रीय कबीर पंथ संत महासम्मेलन। तो 4 फरवरी 2023 के दिन रायगढ़ जिले के खरसिया में कबीर पंथ संत महासम्मेलन जो है इसका आयोजन किया गया। इसमें आप देख सकते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल भी क्या हुए, शामिल हुए। और उन्होंने क्या घोषणा की कि नवा Raipur में एक विश्व स्तरीय वर्ल्ड लेवल का क्या करेंगे, कबीर संस्थान, कबीर इंस्टीट्यूशन का क्या किया जाएगा, निर्माण किया जाएगा। तो न्यूज़ बड़ा छोटा सा है, लेकिन इसमें से एक बड़ा ही ऑब्वियस टाइप का क्वेश्चन जो है वो बन सकता है, वो यह कि अंतर्राष्ट्रीय कबीर पंथ संत महासम्मेलन पहला पूछेगा कब हुआ, तो फोर्थ फरवरी। अगला क्वेश्चन पूछ सकता है कहाँ हुआ, तो रायगढ़ जिले के खरसिया में। क्लियर है। अगला क्वेश्चन जो अग-, अलग टाइप का है या थोड़ा दूसरे वेवलेंथ का है, वो क्या पूछ सकता है, तो आपसे पूछ सकता है कि विश्व स्तरीय कबीर संस्थान, ठीक है, वर्ल्ड लेवल का कबीर इंस्टीट्यूशन जो है इसको बनाने की घोषणा कहाँ की गई है, तो आंसर क्या आएगा, नवा Raipur. तो इस प्रकार से तीन क्वेश्चन जो है यहाँ से घुमा फिरा के आपको पूछ सकता है एमसीक्यू के फॉर्म में। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। अब अगला क्या है भाई, तो पहले mobile millet cafe, millet on wheels, इसके बारे में अगला न्यूज़ है। ठीक है भाई, अब देखिए कुछ चीज़ों को आपको बता देता हूं। सबसे पहले सितंबर 2021 में छत्तीसगढ़ में क्या चालू हुआ, तो मिलेट मिशन चालू हुआ। तो जो मिलेट की फसलें हैं उन फसलों के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए ये मिलेट मिशन की शुरुआत हुई। सितंबर 2021 की बात कर रहा हूं। इसके बाद क्या हुआ, मई 2022, तो मई 2022 में क्या हुआ, पहला मिलेट्स कैफे खुला कहां पर, रायगढ़ में। ठीक है, अब क्या हो रहा है, तो इस वर्ष 2023 में मिलेट ऑन व्हील्स, तो ऐसा मोबाइल मिलेट्स कैफे जो है इसको भी शुरू किया गया है। कहां पर, तो खरसिया, जो कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट में है, रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में। तो मुख्यमंत्री जी ने क्या किया है, इस मोबाइल मिलेट्स कैफे को क्या किया है, हरी झंडी दिखाई है। मोबाइल मिलेट्स कैफे मतलब गाड़ी में बना हुआ मिलेट का कैफे। तो ये गाड़ी जगह जगह घूमेगी, जगह जगह जाके खड़ी होगी, वहाँ पर लोग क्या कर सकेंगे, तो ये जो मिलेट की चीज़ें उसमें मिलेंगी बनी हुई, जैसे क्या मिल सकता है, तो मिलेट से चीला, एक जगह मैं कोदो बिरयानी पढ़ा हूँ, <laughs> समझ में आया, तो ये सारी चीज़ें मिलेंगी, लोग उसका क्या कर सकेंगे, स्वाद ले सकेंगे। और इसको जब मुख्यमंत्री जी विदा कर रहे थे ना, तो वहीं पर उन्होंने रागी से बना हुआ केक भी काटा था, रागी से बना हुआ केक। क्लियर है? एक्चुअली है क्या, ये जितने लघु धान्य फसल है, रागी है, कोदो है, कुटकी है, जिनको हम इंग्लिश में मिलेट्स की फसल कह देते हैं, ये बहुत न्यूट्रिशियस होती हैं और उतना ही ज़्यादा नेग्लेक्टेड है। मतलब बहुत ज़्यादा इनमें पोषक तत्व होते हैं, लेकिन इनको नेग्लेक्ट बहुत ज़्यादा किया गया है। क्लियर है? तो इसीलिए क्या किया गया है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने वर्ष 2023 को घोषित कर दिया है क्या, तो international year of millets. United Nations General Assembly ने 2023 को घोषित किया है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स घोषित कर दिया है। क्लियर है ये बात? ठीक है। तो ये तो बहुत सारी न्यूज़ हो गई या बहुत सारे फैक्ट्स हो गए। अब इस न्यूज़ पर आते हैं। तो मुख्यमंत्री जी ने क्या किया, रायगढ़ जिले के खरसिया से ये जो मिलेट्स ऑन व्हील्स है, इस मोबाइल मिलेट कैफे को क्या किया, हरी झंडी दिखाई। ठीक है भाई। अब ये जो मिलेट्स कैफे है, कौन सा, मिलेट्स ऑन व्हील्स, इसको चलाने कौन वाला है, तो एक महिला समूह है जिसका नाम है क्या, अनुभव। ये इसको रन करेगी या संचालित करेगी। क्या नाम है, अनुभव। और यहाँ पर क्या किए जाएंगे, तो रागी, कोदो, कुटकी से बने हुए जो व्यंजन है, जैसे मैं बताया हूँ नहीं आप लोग को कोदो बिरयानी, <laughs> तो ये सब क्या किया जाएगा, परोसा जाएगा। क्लियर है कि नहीं? फिर वही बात लिखी हुई है, वर्ष 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट ईयर के रूप में क्या किया जा रहा है, मनाया जा रहा है। ठीक बात। क्वेश्चंस की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले पूछ सकता है मिलेट मिशन की शुरुआत छत्तीसगढ़ में कब से हुई, ये। फिर पहला मिलेट्स कैफे कब बना, कहां बना, दूसरा। फिर मिलेट ऑन व्हील्स कहां से शुरू हुआ, रायगढ़, तीन। कौन चलाता है, अनुभव, चार। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स किस वर्ष मनाया जा रहा है, 2023। तो ये ऐसे पांच क्वेश्चन हो गए।
अब 2023 चूंकि इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स है, इसलिए ये ऐसे के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मिलेट मिशन के ऊपर एक ऐसे जो है इसको बढ़िया सा तैयार कर लीजिए अच्छे कंटेंट के साथ। कंटेंट इतना शानदार होना चाहिए कि अगर इसके ऊपर 30 या 60 वर्ड्स का भी कोई क्वेश्चन आ जाए तो भी आसानी से काट छाट करके आप लिख सकें। लेकिन मिलेट मिशन के ऊपर आप ऐसे को क्या कर लीजिएगा, रेडी कर लीजिएगा, बहुत काम में आ सकता है इस साल। क्लियर है कि नहीं? इससे संबंधित एक और न्यूज़ है जिसको आगे इसी वीडियो में मैं डील करूंगा। क्लियर है? तो आई होप एमसीक्यूज और जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है दोनों ही चीज़ों को मैंने क्या कर दिया, आपको बता दिया। ठीक है, अगला क्या है? तो निकलर ऐप के द्वारा पढ़ाई कराने के लिए हमारा राज्य जो है उसके स्कूल शिक्षा विभाग को उत्कृष्टता पुरस्कार दिया गया है, एक्सीलेंस अवार्ड दिया गया है। क्या दिया गया है? Excellence award. अब समझते जाइएगा एक्चुअली हुआ क्या। सुघर पढ़वैया कार्यक्रम, इस कार्यक्रम के अंतर्गत 14 नवंबर 2022 को सीएम भूपेश बघेल जी के द्वारा इस निकलर ऐप को लॉन्च किया गया। क्लियर है? ये जो एप्लीकेशन है हमारे राज्य के स्कूल शिक्षा विभाग ने एनआईसी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के साथ मिलकर क्या किया है, डेवलप किया है। इस एप्लीकेशन के माध्यम से बच्चे क्या कर सकेंगे, पढ़ाई कर सकेंगे। क्लियर है ये बात? अब यही एप्लीकेशन के कारण हमारा जो स्कूल शिक्षा विभाग है उसको एक्सीलेंस अवार्ड दिया जा रहा है CSI computer society of India के द्वारा। समझ में आया कि नहीं आया? ये अवार्ड कब दिया जाएगा? तो 25 मार्च 2023 को दिया जाएगा। कहाँ दिया जाएगा? तो नई दिल्ली में दिया जाएगा। नेताजी सुभाष प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय नई दिल्ली में एक कार्यक्रम का आयोजन होगा जिसमें इस अवार्ड को क्या किया जाएगा, दिया जाएगा। क्लियर है? तो फिर से एक बार बता देता हूं क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं, तो ध्यान रखना। सबसे पहले सुघर पढ़वैया कार्यक्रम के अंतर्गत 14 नवंबर 2022 2022 निकलर ऐप को लॉन्च किए कौन? भूपेश बघेल जी। ये ऐप को हमारा स्कूल शिक्षा विभाग, स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट बनाया है, किसके साथ मिलके? नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर एनआईसी के साथ मिलकर। क्लियर है? अब इसी को हमारा क्या कर रहा है, सीएसआई, सीएसआई बोले तो कंप्यूटर सोसाइटी ऑफ इंडिया क्या दे रहा है? एक्सीलेंस अवार्ड। किसको? हमारे स्कूल शिक्षा विभाग को। किस लिए? तो निकलर ऐप के लिए। कब देंगे? तो 25 मार्च 2023 को देंगे। कहाँ देंगे? तो न्यू दिल्ली में देंगे। अवार्ड का कौन सा क्रम होगा? तो याद रखना ये ट्वेंटियथ क्रम होगा अवार्ड का, twentieth CSI S I C e governance award 2022। C S I S I C e governance award 2022। तो कौन सा क्रम होगा? 20वां क्रम होगा। क्लियर है कि नहीं? ध्यान रखना, इसे ई गवर्नेंस के अंतर्गत देखा जा रहा है इस ऐप को, और इसी ऐप को क्या मिलेगा, मतलब तो विभाग को मिल रहा है, ऐप के लिए मिल रहा है उत्कृष्टता पुरस्कार या एक्सीलेंस अवार्ड। तो एमसीक्यू क्या क्या आ सकता है? तो लॉन्च डेट एप्लीकेशन का, किसके साथ मिलके बनाया, किसने किसके साथ मिलकर, अवार्ड दे कौन रहा है, कब मिल रहा है, कहाँ दिया जा रहा है, और एप्लीकेशन का नाम तो ध्यान में रखना ही है कि किस ऐप को ये अवार्ड मिल रहा है। क्लियर है? इसके अलावा ई गवर्नेंस से संबंधित अगर कोई ऐसे आ जाए तो भी इस फैक्ट को आप इस्तेमाल कर सकते। ठीक है, चलिए अगले न्यूज़ पर आ जाते हैं। तो अगला क्या है? Life's real heroes of India award 2023। ठीक है भाई, तो फोर्थ ऑफ फरवरी 2023 को छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले के श्री रुद्र प्रताप सिंह राणा को ये अवार्ड दिया गया। अब जो राणा जी है ना, वो बेसिकली कोरिया जिले में सकड़ा स्कूल जो है, ये कौन सा स्कूल है? तो प्राइमरी स्कूल है। तो सकड़ा प्राइमरी स्कूल में क्या है ये? असिस्टेंट टीचर, इनको ये अवार्ड दिया गया। अब क्यों दिया गया समझते जाइएगा। बेसिकली कोविड का जो समय था, स्कूल्स तो बंद थे। अब स्कूल्स के बंद होने के कारण क्या हुआ, तो बच्चे तो स्कूल में पढ़ने नहीं आ सकते ना। तो राणा जी ने ये सोचा कि अगर बच्चे स्कूल नहीं आ सकते तो स्कूल तो बच्चों के पास जा सकता है ना। तो इन्होंने क्या किया, अपनी साइकिल पे ग्रीन बोर्ड लगा दिया, एक छोटी सी पुस्तकालय लगा दी, घंटी लगा दी और एक नीली छतरी लगा ली, और पहुंच गए बच्चों के पास उन्हें पढ़ाने के लिए गली गली मोहल्ले मोहल्ले। तो बच्चों को एकत्रित तो नहीं किया, लेकिन उनके नज़दीक जाकर उन्हें दूर दूर रखकर ही क्या कर दिया, पढ़ा दिया। तो कितना इनोवेशन था सोच में कि अगर बच्चे स्कूल नहीं आ सके तो हम उनको क्या करें, जाके गली मोहल्लों में पढ़ा दें। इसीलिए इनको क्या कहा गया, तो नीली छतरी वाले गुरुजी कहा गया। समझ में आया कि नहीं आया? नीली छतरी वाले गुरुजी। और अपने इसी प्रयास के लिए उनको life's real heroes of India award 2023 के लिए चुना गया। ठीक है, क्षेत्र क्या था, तो शिक्षा, बताने की जरूरत नहीं है। कहाँ मिला है अवार्ड? नई दिल्ली में। अब अवार्ड किसके द्वारा दिया गया है, तो आस एक प्रयास, ये ट्रस्ट है जिसके द्वारा दिया गया, और दिया किसने है, तो सिक्किम के राज्यपाल महामहिम श्री गंगा प्रसाद और आचार्य प्रद्युम्न। आचार्य प्रद्युम्न जो है वो योग गुरु बाबा रामदेव जो हैं उनके गुरु, तो इन्होंने दिया। अब अगर बात करें क्वेश्चन की, तो सबसे पहले question life's real heroes of India award 2023 किसको मिला है? श्री रुद्र प्रताप सिंह राणा।
ठीक है, पूछ सकते हैं किस क्षेत्र से संबंधित है तो शिक्षा, किस जिले से संबंधित है तो कोरिया। डन। तो इतने सारे क्वेश्चंस को आप इसमें से प्रिपेयर कर सकते हैं। चलिए अगला, श्री विश्वभूषण हरिचंदन जो है ये बन गए हैं छत्तीसगढ़ के नए राज्यपाल। तो 23 फरवरी 2023 को इन्होंने राज्यपाल की क्या ली, शपथ ली। अब आप सभी को पता है राज्यपाल की शपथ जो है वो कौन दिलाएंगे, तो चीफ जस्टिस हमारे स्टेट हाई कोर्ट के। तो कौन है भाई, तो ये अरूप कुमार गोस्वामी जी, इन्होंने क्या करी है, शपथ दिलाई। तो वर्ष 2018 में एक ऐसा ही क्वेश्चन आया था, राज्यपाल जी का नाम लिखा था, पूछा था कि इनको शपथ किसने दिलाई, ओथ इनको किसने एडमिनिस्टर किया करके। समझ में आया कि नहीं आया? तो विश्वभूषण हरिचंदन जी को ओथ एडमिनिस्टर किया है अरूप कुमार गोस्वामी जी, चीफ जस्टिस अरूप कुमार गोस्वामी जी। क्लियर है कि नहीं? ठीक बात है। कहाँ पर? तो राजभवन। डन। क्रम तो ये नाइन्थ इनका क्रम है, रेगुलर कहोगे तो सेवेंथ है, तो टोटल में क्रम इनका नाइन्थ है, रेगुलर कहोगे तो क्या है, सेवेंथ है। ठीक बात है। अब हरिचंदन जी बेसिकली छत्तीसगढ़ में राज्यपाल बनने से पहले आंध्र प्रदेश के राज्यपाल थे, और हरिचंदन जी से पहले हमारी राज्यपाल कौन थी, तो अनुसुईया उइके जी। तो उइके जी अब मणिपुर की राज्यपाल है। क्लियर है? तो ये न्यूज़ तो इतना ही था। इंपॉर्टेंट चीज़, एक और चीज़ ध्यान रखना, अरूप कुमार गोस्वामी जी ये इसी महीने मार्च में क्या हो रहे हैं, रिटायर। तो इनके जगह छत्तीसगढ़ में जो बिलासपुर हाई कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस कौन होंगे, नाम घोषित हो चुका है, आप मुझे वीडियो में कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, क्वेश्चंस की बात करें तो आपको सीधा पूछ सकता है कि विश्वभूषण हरिचंदन जी को ओथ किसने दिलाई, तो चीफ जस्टिस अरूप कुमार गोस्वामी जी। कौन से क्रम के हैं, तो नौवे, रेगुलर पूछेगा तो सेवेंथ है। क्लियर है कि नहीं? एक आध क्वेश्चन ऐसे घुमा के पूछ सकता है, पूछ सकता है कि विश्वभूषण हरिचंदन जी छत्तीसगढ़ के राज्यपाल बनने से पहले किस राज्य के राज्यपाल थे? He was the governor of which state before being administered the oath of the governor of Chhattisgarh. तो आंसर क्या आएगा, उस समय आएगा आंध्र प्रदेश। क्लियर है कि नहीं? ठीक, तो इतने क्वेश्चंस को क्या करिएगा, रेडी कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट आ जाते हैं fifth Khelo India youth games 2022। तो पांचवा संस्करण था खेलो इंडिया यूथ गेम्स का, ये हुआ 31 जनवरी से 11 फरवरी के बीच, कहां पर? एमपी, मध्य प्रदेश। ठीक है, अब इस गेम्स में छत्तीसगढ़ जो है इसको क्या मिला, तो कुल 12 मेडल्स, जिसमें से 2 गोल्ड हैं, 2 सिल्वर हैं और 8 ब्रोंज हैं। ठीक बात है, यहाँ तक भी। छत्तीसगढ़ का रैंक क्या था, तो मेडल टैली में छत्तीसगढ़ का रैंक 22 था, first Maharashtra, second Haryana, third Madhya Pradesh. ठीक है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे क्या पूछ सकता है, तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 जो हुआ तो ये कौन से क्रम का था, तो फिफ्थ। कब हुआ है, तो 31 जनवरी से 11 फरवरी 2023।
कहाँ हुआ है तो मध्य प्रदेश। फिर पूछेगा फर्स्ट कौन आया, महाराष्ट्र। फिर याद रखना छत्तीसगढ़ का रैंक पूछ सकता है तो 22, कितना मेडल मिला तो 12। चलिए तो अब नेक्स्ट है राजधानी Raipur में छत्तीसगढ़ मिलेट कार्निवल। अब समझिएगा, बेसिकली राजधानी Raipur में सुभाष स्टेडियम में 17 से 19 फरवरी, मतलब 17, 18 और 19 फरवरी 2023 को मनाया गया क्या, मिलेट कार्निवल। अब इसका आयोजन किसने किसने साथ मिलकर किया था, तो छत्तीसगढ़ राज्य लघु वनोपज संघ, Chhattisgarh state minor forest produce cooperative federation और Indian Institute of Millets Research Hyderabad ने संयुक्त रूप से क्या किया, इसका आयोजन किया। समझ में आया कि नहीं आया? उद्देश्य क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था, तो लोगों को एक्चुअली जागरूक करना, उनको एजुकेट करना कि ये जो मिलेट फसल है, इन मिलेट फसलों में कितना ज़्यादा न्यूट्रिशन होता है, ताकि लोग इसे क्या कर सकें, अपने दैनिक आहार में शामिल कर सकें। क्लियर है? एक बात और आपको मैं बता दूं कि मिलेट्स फसल जो है, छत्तीसगढ़ पहला राज्य है जो मिलेट्स फसलों को क्या करता है, एमएसपी पे खरीदता है। तो मैंने आपको कहा था ना, तो वहाँ पर जो ऐसे की बात मैंने करी थी आपको मिलेट्स मिशन वाला, तो उसमें इस फैक्ट को भी डाल सकते हैं कि इसके प्रति जागरूकता जो है उसको बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, तो मिलेट्स कार्निवल ऐसे फेस्टिवल्स का क्या कर रही है, आयोजन कर रही है। चलिए वीडियो को एंड करने से पहले कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, तो छत्तीसगढ़ मिलेट कार्निवल का आयोजन कहाँ किया गया, ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं। अगला क्या है, तो Life's Real Heroes of India award 2023 से किसको सम्मानित किया गया। अगला क्या है, अंतर्राष्ट्रीय कबीरपंथ संत महासम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ, देख के आसानी से बता सकते हैं। और फोर्थ क्या है, छत्तीसगढ़ राज्य नवाचार आयोग के अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं। ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि क्वेश्चंस को पढ़िए और ऑप्शंस को मुझे कमेंट करके बताइए। चलिए, तो यहाँ पर फरवरी के जो इंपॉर्टेंट current affairs थे वो हो जाते हैं फिनिश, और अगले वीडियो में मार्च के महीने के current affairs के साथ मैं आप सभी से मिलूंगा। तब तक के लिए thank you and take care.